Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग LDR that is light dependent resistance के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग देखेंगे अपने LDR की वर्किंग को और इसके बाद इसको हम लोग प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे अपने सर्किट के थ्रू। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप ज़रूर से इसको यहाँ से Subscribe कर लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, LDR या फिर जो लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है इसको हम लोग PhotoResistor भी बोलते हैं। और ये जो हम लोगों का PhotoResistor होता है ये बेसिकली पैसिव ट्रांसड्यूसर होता है, ठीक है। सो, अब आपको समझना होगा पहले ट्रांसड्यूसर है क्या। देखिए, अगर आप वन फॉर्म ऑफ एनर्जी को किसी दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वहां पर हम लोगों को ट्रांसड्यूसर्स की जरूरत पड़ती है, ठीक है। जैसे हम लोगों के Sensors हैं, सपोज कीजिए आप लोगों के पास एक आईआर सेंसर है, वो क्या है, इंफ्रारेड रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करेगा और उसके करस्पॉन्डिंग हमको आउटपुट इलेक्ट्रिकल फॉर्म में देता है, ठीक है। तो वो हम लोगों का क्या है, एक ट्रांसड्यूसर है। तो हम लोगों का LDR जो है वो भी एक ट्रांसड्यूसर है और यहाँ पर हम लोगों का जो LDR है वो पैसिव ट्रांसड्यूसर है। इसका ये मतलब है कि अगर आप वन फॉर्म ऑफ एनर्जी को किसी दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर एक्सटर्नली इसको पावर अप करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर LDR के थ्रू कोई अपना लाइट इंटेंसिटी को मेजर करना चाहते हैं या फिर वोल्टेज के फॉर्म में आउटपुट यहाँ पर लेना चाहते हैं तो आपको इसको पहले पावर अप करना जरूरी होता है। और सेकेंडली हम लोगों का जो LDR है या फिर PhotoResistor है ये बेसिकली फोटो कंडक्टिविटी के प्रिंसिपल पर काम करता है। तो अब आपको समझना होगा यहाँ पर फोटो कंडक्टिविटी होता क्या है। सो फोटो कंडक्टिविटी ऑप्टिकल और इलेक्ट्रिकल फिनोमिना है जिसके अंतर्गत हम लोगों का कोई एक स्पेसिफिक मटेरियल जो है वो ज्यादा इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव हो जाता है जब भी इसके ऊपर हम लोगों की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस पड़ती हैं, ठीक है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस में हम लोगों की विजिबल लाइट्स हैं या फिर अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हैं, इंफ्रारेड रेडिएशंस हैं, गामा रेडिएशंस हैं, ये सारी हम लोगों की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती हैं। तो जब भी हम लोगों की इस टाइप की रेडिएशंस किसी एक स्पेसिफिक मटेरियल में पड़ती हैं तो उसकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो बढ़ जाती है और इसी फिनोमेना को हम लोग फोटो कंडक्टिविटी बोलते हैं। सो, यहाँ पर हम लोगों का जो PhotoResistor है इसके रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ पर डिक्रीज होती है with increase in intensity of light falling on it, ठीक है। मतलब कि जितना ज्यादा आप लोगों के LDR के ऊपर लाइट फॉल होती है उतना ही हम लोगों का यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है LDR की वो डिक्रीज होती है, या फिर आप कह सकते हैं कि आपका जो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो ज्यादा बढ़ जाती है with increase in intensity of light, ठीक है।
अब ये काम एक्चुअली होता कैसे है, देखिए हम लोगों का जो लाइट है वो क्या है, पैकेट ऑफ फोटॉन्स है। हम लोगों का जो फोटोन है उसकी कोई एक एनर्जी होती है। अब ये जब हम लोगों का फोटोन फॉल होता है LDR के ऊपर, तो यहाँ पर हम लोगों के जो लूजली बॉन्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्री हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों का यहाँ पर क्या है, रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाता है, या फिर आप कह सकते हैं हम लोगों का जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो बढ़ जाती है, ठीक है। तो इसके बाद अगर बात करें LDR बनते किससे हैं, तो देखिए मोस्ट ऑफ the जो LDRs होते हैं वो बेसिकली कैडमियम सल्फाइड से बने होते हैं, और इसके अलावा हम लोग यहाँ पर थैलियम सल्फाइड, लेड सल्फाइड या फिर कैडमियम सेलेनाइड से भी LDRs को बनाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद अगर बात करें एप्लीकेशंस की, तो देखिए हम लोगों का जो LDR है वो बहुत बेसिक सा सेंसर होता है या फिर ट्रांसड्यूसर होता है, और इसकी अगर आप बात करें एप्लीकेशंस की तो ये काफ़ी जगहों पर यूज़ हो सकता है। जैसे हम लोगों का ऑटोमेटेड स्ट्रीट लाइट्स है, वहाँ पर हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों के घरों में आ, हर एक घंटे में बजने वाली घड़ी होगी तो वहाँ पर भी आप लोगों ने देखा होगा कि नाइट में हम लोगों का वो जो क्लॉक होती है वो अलार्म नहीं करती है हर एक घंटे के बाद, क्योंकि वहाँ पर भी हम लोग क्या है कि LDR को ही यूज़ कर रहे होते हैं। तो LDR में जब वहाँ पर कोई भी लाइट नहीं पड़ती है तो हम लोगों का जो अलार्म सिस्टम है वो नहीं बजता है, ठीक है। तो इसके अलावा और भी बहुत सारे इसके एप्लीकेशंस हो सकते हैं। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग अपने LDR के लाइट इंटेंसिटी वर्सेस रेजिस्टेंस के ग्राफ को देख लेते हैं। यहाँ पर ये हम लोगों का लाइट इंटेंसिटी है या फिर आप ल्यूमिनस इंटेंसिटी इसको बोल सकते हैं, और ये हम लोगों का रेजिस्टेंस है ओम्स में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जब हम लोगों के यहाँ पर लाइट की इंटेंसिटी एकदम डार्क होगी उस समय हम लोगों को यहाँ पर काफी हाई रेजिस्टेंस मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं यहाँ पर आपकी जो कंडक्टिविटी होती है वो बहुत लो होती है। अब जैसे जैसे आप लोगों का यहाँ पर जो लाइट है उसकी इंटेंसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे आप देख पाएंगे यहाँ पर हम लोगों का जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू डिक्रीज होती है, या फिर आप कह सकते हैं जो आपका कंडक्टिविटी है वो आपकी बढ़ जाती है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पर एकदम सनलाइट में होंगे तो उस केस में देखिए आप लोगों का यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ही यहाँ पर लो हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाएंगे दो पॉइंट्स है। जब हम लोगों का यहाँ पर LDR डार्कनेस में होता है उस समय जो हम लोगों का PhotoResistor है या फिर LDR है उसके रेजिस्टेंस की वैल्यू मेगा ओम्स में होती है, और वहीं आप बात करें सनलाइट में तो उस केस में हम लोगों का यहाँ पर जो रेजिस्टेंस होता है ये फ्यू हंड्रेड्स ऑफ ओम्स में आता है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे बहुत ज्यादा डिफरेंस है, आपका मेगा ओम से ये सीधे आपके ओम्स में आ जाता है जब भी यहाँ पर लाइट इसके ऊपर फॉल होती है। तो इस चीज को हम लोग प्रैक्टिकली थोड़ा सा यहाँ पर इंप्लीमेंट करके देखते हैं। हम लोग बेसिकली यहाँ पर LDR लेंगे और इसके रेजिस्टेंस को मेजर करेंगे अपनी अलग-अलग लाइट इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग।
सो, ये हम लोगों का LDR है या फिर आप इसको लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टेंस भी बोलते हैं। अब हम लोगों को अपने इस LDR की रेजिस्टेंस को मेज़र करना है अपनी अलग अलग लाइट इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को इस LDR को अपने ब्रेडबोर्ड पे कनेक्ट कर लेना है। ना हम लोग अपने इस LDR के रेजिस्टेंस को मेज़र करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को ज़रूरत होगी एक मल्टीमीटर की। तो इस मल्टीमीटर को हम लोग बेसिकली यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं अपनी रेजिस्टेंस को मेज़र करने के लिए, ठीक है। तो हम लोग अब इस मल्टीमीटर मल्टीमीटर की जो टर्मिनल्स हैं इसको कनेक्ट कर लेंगे अपने LDR की टर्मिनल्स के साथ। तो इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। नाउ हम लोग यहाँ पर रेजिस्टेंस मेजर करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को जो मल्टीमीटर है उसको भी रेजिस्टेंस मोड में लाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर अलग अलग हमको मोड्स मिलते हैं, ये वोल्टेज के लिए है, यहाँ पर आपको ये रेजिस्टेंस के लिए मिलेगा, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ पर रेजिस्टेंस फिलहाल सेलेक्ट करना है, ठीक है। और रेजिस्टेंस में भी मैं फिलहाल यहाँ पर जो वैल्यू है वो 20 के रखता हूँ, मतलब कि आप लोग यहाँ पर जो मेजरमेंट कर सकते हैं वो 20 किलो ओम तक की रेंज के रेजिस्टेंस का ही कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए जब हम लोग यहाँ पर नॉर्मल लाइट्स में अपने LDR को रखते हैं तो आपको यहाँ पर जो वैल्यू है वो समथिंग अराउंड 4.08 के आसपास यहाँ पर मिल रही है। ये थोड़ा सा आपको फ्लक्चुएट होती हुई दिखाई देगी, बट अप्रॉक्सीमेटली आपको ये 4.10 के आसपास मिल रही है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पर नोट डाउन कर लेते हैं। नाउ इसके बाद अगर हम लोग अपने इस LDR को थोड़ा सा और लाइट दें तो देखिए मैं यहाँ पर मोबाइल का फ्लैश लाइट यूज़ कर रहा हूँ इसको थोड़ा सा और लाइट अप करने के लिए। तो देखिए हम लोगों का जो ये वैल्यू है वो ग्रेजुअली यहाँ पर डिक्रीज होगी, ठीक है। जैसे जैसे आप लोग यहाँ पर इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे आपका यहाँ पर जो वैल्यू है रेजिस्टेंस की वो कम होगी। अब देखिए ये वैल्यू समथिंग अराउंड आपका 0.87 किलो ओम के आसपास आ रहा है, या फिर आप कह सकते हैं 800 टू 900 ओम के आसपास आपकी इसकी वैल्यू आ रही है, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से फिलहाल रिमूव करता हूँ। अब इसके बाद अगर आप लोग इस LDR को यहाँ पर थोड़ा सा शेडो देते हैं, ठीक है, हम लोग इसको थोड़ा सा ढकते हैं, तो देखिए आपकी ये जो वैल्यू है वो वन हो गई, मतलब कि आपका ये आउट ऑफ रेंज हो चुका है। आपका जो यहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो 20 किलो ओम से ज़्यादा हो चुकी है। तो आपको यहाँ पर करना क्या होगा, इसकी जो रेंज है उसको बढ़ाना होगा। तो हम इसको 200 किलो ओम करते हैं और देखिए आप जैसे जैसे हम यहाँ पर शेडो देंगे तो अब देखिए ये फिर से आपका आउट ऑफ रेंज हो चुका है, मतलब कि 200 किलो ओम से भी ज़्यादा इसकी वैल्यू हो रही है, ठीक है। तो अगेन आप इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फिर से हम इसको यहाँ पर शेडो देते हैं तो अब आपको यहाँ पर ये जो वैल्यू है देखिए 197 या फिर 198 किलो ओम के आसपास या फिर 200 किलो ओम के आसपास आपकी ये वैल्यू जा रही है जब हम लोग यहाँ पर अपने LDR को शेडो दे रहे हैं तो, ठीक है। तो इस चीज़ को भी हम लोग यहाँ पर नोट डाउन कर लेंगे। 200 में इसको फ़िलहाल यहाँ पर लिख लेता हूँ, ठीक है। ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो रहा है तो हम लोग अप्रॉक्स एक वैल्यू यहाँ पर ले लेंगे। अब इसके बाद सपोज कीजिए अगर हम लोग इसको कम्प्लीटली कवर कर दें तो क्या होगा, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग फ़िलहाल इसको कवर करने के लिए मैं स्क्रू ड्राइवर का जो टॉप हेड होता है उससे इसको बंद करने वाला हूँ। तो देखिए जैसे ही हम लोग इसको यहाँ पर बंद करेंगे तो आपको ये जो वैल्यू है यहाँ पर वन मिल रही है, मतलब कि आपका ये जो रेजिस्टेंस है इसकी वैल्यू 2000 किलो ओम से भी ज़्यादा हो चुकी है। अभी थोड़ी देर पहले पीपीटी में मैंने आपको बताया था कि हम लोगों का जब डार्कनेस होती है तो उस केस में हम लोगों का जो रेजिस्टेंस है वो हम लोगों की मेगा ओम्स में जाती है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों के रेजिस्टेंस की वैल्यू 2000 किलो ओम या फिर आप कह सकते हैं 2 मेगा ओम से भी ज़्यादा आ रही है। अब एग्जैक्टली कितनी ये वैल्यू होगी ये हम लोग इस मल्टीमीटर से मेजर नहीं कर सकते हैं। सो, अलग अलग लाइट इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो LDR है उसके रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ पर वेरी होती है। अब जो ये वेरिएशन होता है इस चीज़ को मैंने इस टेबल में लिख लिया है। जब आपका यहाँ पर लाइट एकदम डार्क रहेगी तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों ने देखा था जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो 2000 किलो ओम से भी ज़्यादा जा रही थी, तो मैं इसको यहाँ पर 2 मेगा ओम कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है। ये इससे ज़्यादा भी हो सकती है बट हमको एग्जैक्टली पता नहीं है, तो हम लोग एक अप्रॉक्स वैल्यू यहाँ पर ले रहे हैं। अब इसके बाद जिस समय आपका LDR जो है वो शेडो में रहेगा उस समय आप लोगों ने देखा था जो हम लोगों के रेजिस्टेंस की वैल्यू है समथिंग अराउंड 200 किलो ओम आ रही थी, और जब हम लोगों का यहाँ पर मेन लाइट रहती है तो वहाँ पर 4 किलो ओम हम लोगों को रेजिस्टेंस मिल रहा था। और जब मेन लाइट के साथ साथ हम लोग मोबाइल की टॉर्च को यूज कर रहे थे तो आपने देखा था हम लोगों का जो यहाँ पर वैल्यू है वो 800 ओम के आसपास आ रही थी। तो अगर आप लोग यहाँ पर LDR को Microcontroller के साथ इंटरफेस करना चाहते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर सीरीज में एक R2 resistance use करना पड़ता है, जिसकी टिपिकली यहाँ पर वैल्यू 10 किलो ओम हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर सीरीज में रेजिस्टेंस कनेक्ट करेंगे और टोटल रेजिस्टेंस अगर आप फाइंड आउट करना चाहेंगे तो आपको R1 plus R2 basically यहाँ पर करना पड़ेगा। हम लोगों का जो R2 है वो फिक्स रहने वाला है 10 किलो ओम, बट LDR की जो वैल्यूज हैं वो अलग अलग लाइट इंटेंसिटी के लिए अलग अलग रहेंगी। तो ये वैल्यूज हम लोगों ने यहाँ पर फाइंड आउट कर ली हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो भी हम लोग यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज लेते हैं LDR के थ्रू, वो बेसिकली LDR और जो रेजिस्टेंस है उसके बीच की जो टर्मिनल होती है यहाँ से लेते हैं और ये हम लोगों का we out होता है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग Microcontroller जो है वो 5 वोल्ट में यूज कर रहे हैं, तो वीसीसी जो है ये भी आपका 5 वोल्ट ही होगा, ठीक है। अब अलग अलग यहाँ पर जो हम लोगों के लाइट की इंटेंसिटी है इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप आउटपुट वोल्टेज फाइंड आउट करना चाहते हैं तो इसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर एक वोल्टेज डिवाइडर बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों के दो रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर ही हम लोगों का एक वोल्टेज डिवाइडर बनता है, तो इसका एक अलग से फॉर्मूला हम लोगों को मिल जाता है जिसके थ्रू आप यहाँ पर जो वी आउट है उसकी वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। सो, जब आप लोग यहाँ पर R1 और R2 की अलग अलग वैल्यूज को इस फॉर्मूले में रखते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर अलग अलग कंडीशन के लिए अलग अलग यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम लोगों की लाइट इंटेंसिटी बढ़ रही है, रेजिस्टेंस की वैल्यू हमारी घटती है और जो वोल्टेज है उसकी वैल्यू बढ़ती है, या फिर आप कह सकते हैं यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो बढ़ती है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने वैल्यूज यहाँ पर फाइंड आउट कर ली। अब इन वैल्यूज को हम लोग प्रैक्टिकली भी इंप्लीमेंट करके देख लेंगे। सो, फिलहाल अब हम लोग यहाँ पर अपनी अलग अलग लाइट इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग अपना जो आउटपुट वोल्टेज है उसको वेरीफाई करना चाहते हैं, फिर चेक करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर सर्किट कनेक्शन कर लिया है। यहाँ पर आपको जो ये रेड कलर की वायर दिख रही है ये बेसिकली वीसीसी है या फिर पॉजिटिव वोल्टेज आपको यहाँ पर मिलेगी, और जो हम लोगों का यहाँ पर ये ब्लू कलर का वायर है ये बेसिकली ग्राउंड है, और जो आपको यहाँ पर ये येलो कलर की वायर मिल रही है ये हम लोगों का वोल्टेज आउटपुट है जो कि LDR के थ्रू हमको मिलता है, ठीक है। तो इस वोल्टेज को ही बेसिकली हम लोग यहाँ पर मेजर करना चाहते हैं, तो इसको मैं अपने मल्टीमीटर के जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे कनेक्ट कर लूँगा, ठीक है। इसको हम लोगों ने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया और हम लोगों का जो मल्टीमीटर का नेगेटिव है या फिर ब्लैक वायर है इसको हम लोग कनेक्ट करेंगे अपने ग्राउंड से, ठीक है। तो ये हम लोगों का कंप्लीट कनेक्शन यहाँ पर हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पर वोल्टेज मेजर करना चाहते हैं तो आपको मल्टीमीटर को वोल्टेज रेंज में सेट करना पड़ेगा। फिर फिलहाल हम लोग यहाँ पर जो वोल्टेज है वो डीसी टाइप की मेजर कर रहे हैं, तो ये हम लोगों का डीसी वोल्टेज है, ये आपका एनालॉग वोल्टेज होता है, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ से 20 में सेट कर देते हैं, ठीक है। तो अब देखिए जब हम लोगों का यहाँ पर नॉर्मल लाइट होगी तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर जो वैल्यू है वो समथिंग अराउंड 3.24 वोल्टेज मिल रही है, ठीक है। ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट यहाँ पर कर सकता है। अब इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट इसमें देते हैं तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर जो वोल्टेज है वो ग्रेजुअली यहाँ पर इंक्रीज होगी और ये जो वैल्यू है आपकी 4.41 के आसपास आ रही है, ठीक है। और ज़्यादा अगर आप इसको क्लोज लेके जाएंगे तो आपका ये 4.55 और 4.56 के आसपास भी ये वैल्यू आपको जाती हुई नज़र आएगी, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर LDR को थोड़ा सा शेडो में लेके जाएं, तो मैं यहाँ पर अपने हाथों से इसको ढकता हूँ, तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर वैल्यू जो है वो एकदम से आपकी डिक्रीज़ हो जाएगी और ये वैल्यू हम लोगों की 0.24 वोल्टेज के आसपास आपको मिल रही है। अब इसके बाद अगर हम लोग इसको कम्प्लीटली डार्कनेस में लेके चले जाएं तो देखते हैं यहाँ पर क्या आउटपुट हमको मिलता है। तो फिलहाल मैं इसको यहाँ से ढक रहा हूँ, ये देखिए, ठीक है। तो देखिए अब जैसे हम लोगों ने इसको कम्प्लीटली ढक दिया तो आपको यहाँ पर 0.00 वोल्टेज मिल रही है। अब हल्का सा इस, इसको अगर आप लोग ओपन करते हैं तो ये वैल्यू आपको देखिए धीरे धीरे बढ़ती हुई मिलेगी, ठीक है। और एकदम से अगर आप यहाँ पर इंटेंस लाइट में इसको देंगे तो ये आपको 3.24 वोल्ट के आसपास मिल जाएगी। सो, आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी कि कैसे आपका जो LDR है उसके रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज होती है with respect to intensity of light, और कैसे हम लोगों का यहाँ पर जो वोल्टेज है वो भी वेरी करता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट के हिसाब से, ठीक है। तो बने रहिएगा मेरे साथ, बने रहने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।